हमें अपने जीवन में किन किन बातों को गुप्त रखना चाहिए, आइए जानते हैं चाणक्य के इस नीति से। अर्थनाशं मनस्तापं गृहे दुश्चरितानि च वंचनं च अपमानं च मतिमान्न प्रकाशयेत। अर्थात धन का नाश, मन का संताप, घर की बुराइयों को, किसी के द्वारा ठगे जाने को और किसी के द्वारा अपमानित किए जाने को विद्वान प्रकाशित न कर दें। व्याख्या, गुप्त रखने योग्य कुछ बातों का आचार्य चाणक्य ने वर्णन किया है। वे कहते हैं, धन का नाश हो जाने का वर्णन विद्वान व्यक्ति को किसी दूसरे के सामने नहीं करना चाहिए। सच है, लोगों में यह विश्वास होता है कि फला व्यक्ति धनवान है। धनवान व्यक्ति का समाज में अलग ही सम्मान होता है, निर्धन को कोई नहीं पूछता। लोगों को यदि इस बात का पता चल जाए कि वह व्यक्ति अब धनवान नहीं रहा तो उसके सम्मान में फर्क आ जाता है। नीति की बात यही है कि यदि लोगों में आपके धनवान होने का भ्रम है तो उस भ्रम को बना रहने दें। धन के नाश होने का जिक्र किसी से न करें। इसी प्रकार मन का संताप और घर के दोषों को भी किसी दूसरे के सामने प्रकट न करें, इससे कुल की बदनामी होती है। अपने ठगे जाने और किसी के द्वारा अपमानित किए जाने का जिक्र भी व्यक्ति किसी से न करे। ठगे जाने से अपनी बेवकूफ़ी प्रकट होती है और अपमान वाली बात से निर्बलता। सज्जनों, यदि आपको चाणक्य की इस नीति से थोड़ी सी भी सीख मिली हो तो ऐसे ही और भी चाणक्य नीति सुनने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नीति को लाइक, शेयर और कमेंट करने की कृपा करें। धन्यवाद।